आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हाय स्टूडेंट्स, तो अभी जो प्रॉब्लम मैं यहाँ पे सॉल्व करने जा रहा हूँ उस प्रॉब्लम में हमसे यहाँ पे क्या पूछा गया है, if a copper rod that is free to move and rotate is brought in a region of non uniform magnetic field, तो वो अपने आप को किस डायरेक्शन, किस ओरिएंटेशन में अलाइन कर लेगी, इस पर हमें यहाँ पे बात करनी है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ एक magnetic field में किसी भी मैग्नेटिक मटेरियल के बिहेवियर की, तो लेट्स से मैंने यहाँ पे एक magnetic field अप्लाई कर रखा है, तो ये मेरे पास magnetic field है, ठीक है, ये मेरा magnetic field है यहाँ पे। तो अगर मेरे पास magnetic field है तो इसमें अलग-अलग मैग्नेटिक मटेरियल्स का अलग-अलग बिहेवियर होता है। फॉर एग्जांपल मेरे पास जो पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं, जो मेरे पास पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं वो मेरे पास वीकली अट्रैक्टेड होते हैं टूवर्ड्स अप्लाइड magnetic field, तो ये अपने आप को along direction of magnetic field orient कर लेते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स की, तो ये पैरामैग्नेटिक जैसे होते हैं लेकिन अप्रॉक्सीमेटली थाउजेंड टाइम्स स्ट्रॉन्गर, तो ये अपने आप को जल्दी से स्ट्रांगली अलाइन कर लेते हैं इन द गिवन डायरेक्शन। और साथ में मेरे पास आते हैं डायमैग्नेटिक मटेरियल, जो एक एक्सेप्शनल बिहेवियर यहाँ पे शो करते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये वीकली रिपेल करते हैं अप्लाइड magnetic field को, क्योंकि इनकी मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी की जो वैल्यू होती है वो होती है स्मॉल एंड नेगेटिव। तो अगर इसकी वैल्यू मेरे पास नेगेटिव है तो इसका मतलब क्या होगा, ये डेफिनेटली मेरे पास यहाँ पे रिपेल करेंगे अप्लाइड magnetic field को। तो इनके और magnetic field के बीच का इंटरेक्शन क्या होना चाहिए, मिनिमम। तो इसके लिए क्या करते हैं, ये अपने आप को परपेंडिकुलर अरेंज कर लेते हैं magnetic field की डायरेक्शन के अलोंग, ताकि इनके, इनके जो एटम्स का मैग्नेटिक मोमेंट होगा उनमें और इस अप्लाइड magnetic field में मिनिमम इंटरेक्शन हो सके, क्योंकि ये वीकली रिपेल करते हैं। तो बेसिकली डायमैग्नेटिक मटेरियल अगर मेरे पास कोई भी होगा तो वो परपेंडिकुलर टू द फील्ड और फील्ड के वीकेस्ट रीजन के ऊपर मूव करेगा। तो बेसिकली यहाँ पे क्या करेगा, वो स्ट्रॉन्गर रीजन जो होगा magnetic field से वहाँ से वीकर की तरफ भी मूव करेगा, क्योंकि इसे अपना क्या करना है, इंटरेक्शन मिनिमाइज करना है with the applied magnetic field, इसको अपना इंटरेक्शन मिनिमाइज करना है। तो पहली बात तो स्ट्रॉन्गर से वीकर की तरफ जाएगा, और दूसरी बात हमेशा परपेंडिकुलर ओरिएंटेशन में ही रहेगा to the applied magnetic field. अब बात रहेगी जो मटेरियल हमको यहाँ पे दिया है कॉपर की, तो कॉपर मेरे पास एक डायमैग्नेटिक मटेरियल होता है, ठीक है, कॉपर मेरे पास एक डायमैग्नेटिक मटेरियल होता है। तो यहाँ पे हमने जो भी डिस्कशन यहाँ पे किया था डायमैग्नेटिक मटेरियल के बीच में कि वो वीकली रिपेलिंग होते हैं, स्ट्रॉन्गर टू वीकर मूव करते हैं, परपेंडिकुलर ओरिएंटेशन में रहेंगे, तो ये सारी चीज़ें मेरे पास कॉपर के लिए भी वैलिड है। तो कॉपर क्योंकि एक डायमैग्नेटिक मटेरियल मेरे पास है तो ये मेरे पास यही वाला बिहेवियर शो किया, शो करेगा जो मैंने अभी यहाँ पे एक्सप्लेन किया। अब बात रही इसको याद करने की, तो मैं इसको याद यहाँ पे कैसे रखता हूँ, तो हमारे पास यहाँ पे मेटलर्जी जब हम स्टडी करते हैं तो वहाँ पे एक टर्म होता है हमारे पास जिसे हम कहते हैं कॉइनेज मेटल्स।
मतलब पहले जब हमारे पास कॉइन्स बनाने में जो मेटल्स यूज़ होते थे, फॉर एग्जांपल मेरे पास हो गया यहाँ पे गोल्ड, मेरे पास हो गया सिल्वर, मेरे पास हो गया कॉपर, और एक्सेप्शनली मैं यहाँ पे याद भी रखता हूँ एक मरकरी। तो ये चारों मेटल्स मेरे पास जो हैं ये हमेशा डायमैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं। तो मैं ऐसे इनको याद रखता हूँ और ऐसा याद रखना इनको यहाँ पे ईजी हो जाता है, क्योंकि कॉइनेज मेटल्स हम जानते हैं गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, ये तीन तो होते ही हैं। एक मरकरी भी मेरे पास एक डायमैग्नेटिक मेटल होता है, तो मैं इनको इनके साथ क्लब करके यहाँ पे याद रखता हूँ। तो यहाँ से मैंने बता दिया इजीली कि कॉपर मेरे पास एक डायमैग्नेटिक मटेरियल होता है, तो उसके लिए ये सारी बातें जो हमने यहाँ पे की वो सारी वैलिड रहेंगी। तो इस क्वेश्चन का अगर मैं अब आंसर यहाँ पे देखूँ तो इस क्वेश्चन का मेरे पास यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पे मेरे पास बेस्ट मैचिंग ऑप्शन है, क्योंकि इसमें मेरे पास दे रखा है perpendicular to the direction of magnetic field, जैसा कि हमने यहाँ पे बात किया, and at location where the magnetic field is weakest, तो स्ट्रॉन्गर टू वीकर भी मूव कर रहा है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन मेरे पास हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।